नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आज आपसे मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा हेल्थ ड्रिंग जो आपकी सेहत के लिए बहुत ही जादा जरूरी है अगर आपके शरीर में बहुत जादा दर्ध रहता है मास पेशियों में सूजन है हमेशा आपको कमजोरी और ठकान फील होती है या आपको मोटापा है चर्वी बहुत जादा है हमेशा आपके शरीर में शुरू से ही खून की कमी रही है या पुराने से पुराना गठिया है तो वो सारी तकलीफें अगर आप इस हिल्ट टॉनिक को पीएंगे तो बिल्कुल दूर हो जाएंगी आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा या हम में से भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो आपके आसपस दिखते होंगे आप खुद भी हो सकते हैं कि पूरा दिन सोने के बाद भी हमारे शरी में ठकान सी रहती है सुस्ती सी श करता है तो आगर आपको भी सारी समझ से आए हैं तो आज का मेरा ये बताया हुआ हेल ट्रिंग लेना स्टार्ट कर दें आपके अंदर इतना विजिबल रिजल्ट आएगा कि आप खुद देकर हैरान हो जाएंगे आप पहले से बहुत ज़दा आक्टिव फील करेंगे आप मोटापा भी आपका काफी जादा कम हो जाएगा आपके हाथ पेरों में सूजन, कमर में दर्द, पुराने से पुराना गठिया उसमें भी आपको फरक दिखना शुरू हो जाएगा बस जरूरी है इसका सही तरीका जानना और सही तरीके से पीना तो चलिए जानते हैं इसको पीना के समय है, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और शेर जरूर करिएगा क्योंकि आज का आपका वीडियो का शेर करना बहुत सारी लोगों की जिंदिकी को खुश्णवा बना सकता है, तो ऐसे ही हमें दूसरों की help करनी चाहिए, तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, इसको बनाने के लिए आपको लेना है एक glass दूद, दूद में आपको डालना है सबसे पहला ingredient है हमारा soft, जी हाँ, जो हरी वाली soft आती है, खाने वाली, वो ही आपने इसमें इस्तिमाल करनी है, soft क्या करती है आपके पेट की बिमारियों को बिल्कुल दूर करती है, अगर आपको gastric problem है, या आपको पेट में बहुत जादा दर्ध रहता है, आपको खटी डिकारों की समस्या है, कब्स की समस्या है तो उसको दूर करती है, तो जितना भी आपके शरीर में गंदी की जमयना उसको बहार निकालती है, आपके शरीर में कॉलिस्ट्रॉल को भेतर करती है, soft आपकी यादाश को बढ़ाती है, आपकी आँखों के लिए बहुत अच्छी है आपके कले के आवाज यानि जिन लोग सिंगिंग करते हैं उनके लिए बहुत अच्छी है साथ में ये आपके जोडों के दर्थ को बहुत अच्छे से दूर करती है क्योंकि आपके शरी में वाद के प्रभाफ को कम कर देती है जब हमारे शरी में बाद का प्रभाब जादा हो जाता है तो हमारे जोडों में दर्द रहने लगता है acidity बनती है गठी आगर आपको है तो भी आपके लिए soft बहुत ही जादा लाब डायक है तो आपने इस्तमाल करना है इसमें एक चमत soft का ये आपके खून को साफ करती है अगर आपके शरी में कॉलिस्ट्रॉल बहुत जादा बढ़ गया है लिवर पे फैट है उन सब को अच्छे से निकालती है जिन गर्ल्स के साथ पीरट्स की प्रॉब्लम रहती है उनके पीरट्स रेगुलर नहीं है तो उनकी ये प्रॉब्लम भी इससे solve हो जाएगी अब बढ़ते हैं अपने दूसरे ingredient की तरफ जिसका नाम है अद्रक जी हाँ दोस्तों अद्रक आपने यहाँ पर लेनी है एक इंच अद्रक और पतला पतला उसको आप चकु से भी काट सकते हैं बिल्कुल आप उसको बहुत बारीक कर लीजिए अब अद्रक के क्या चमरतकारी फायदे हैं अद्रक सबसे पहले काम आती है पुराने से पुराने गठिया, जोडों का दर्द, मास पेशियों की सूजन को ठीक करने के लिए आप नोटिस करेंगे कि अगर अद्रक का आप सेवन कर रहे हैं या इस दूद का सेवन कर रहे हैं तो उसके बाद में आपकी जोडों में दर्द कम रहने लग जाएगा आपको गठिया में बहुत ज़दा अराम मिलेगा ये आपके माइन को रिलाक्स करती है अगर आपको बहुत ज़दा स्ट्रेस बनता है तो ये स्ट्रेस हार्मोन को खतम करके गुड हार्मोन, हापी हार्मोन हमारी बॉड़ी में रिलीस करती है और सबसे बड़ी इंपॉर्टन चीज़ अगर आपको डाइजेशन से रिलेट कोई भी समस्या है कब्स की, एसडिटी की, पेट में जलन की, पेट फूलने की तो ये सारी प्रॉब्लम्स को दूर करती है और आपके वेट लॉज के लिए बहुत हेल्फुल है आपका वजन बहुत अच्छे से कंट्रोल करती है आपके शरीर में जो भी एक्स्ट्रा वसा है, चर्वी है उसको बहुत अच्छे तरीके से पिगलाने का काम करती है आपके छाती में कफ नहीं बनने देती है, तो ये बहुत ही जादा एफेक्टिव है हमारी स्किन से सारे टॉक्सिंस को निकालती है, आपके स्किन को बहुत थी क्लियर और ग्लोइंग बनाती है ठीक है, और अब इसके साथ हमारी बारी आती है अपने तीसरे इंग्रीडियन्ट की जो है दालचीनी ये हमारा last ingredient है दाल चीनी के sticks साफ ले लीजे मिक्सी में grind करके उसका powder बनाके काच की शीशी में store करके रख लीजे अगर आप जिंदी की भर विमानियों से दूर रहना चाहते हैं क्योंकि दाल चीनी आपके मोटापपे को कम करने के साथ साथ आपके पूरे शरीर के लिए बहुत उपयोगी है अगर आपके बाल बहुत जादा ज़ड़े हैं तो इसमें दाल चीनी बहुत जादा फायदे मंद है क्योंकि ये आपके हैर फॉलिकल की ग्रोथ को बढ़ाती है बालों को लंबा घना करती है तो इसमें आप दाल चीनी का इस्तमाल जरूर करें एंटी इंफ्लेमेंटरी गुन पाये जाते हैं ये आपके सारे तुच्वा से स्किन से सारे टॉक्सिंस को निकालती है कॉलेजन को नश्ट करती है कॉलेजन जो हमारी स्किन में ज़्यादा बढ़ने लगता है दिल को स्वस्ट रखती है और आपके मास पेशियों में जितना भी सूजन है दर्ध है सब बिल्कुल कायव हो जाएगा आपने इस ही कॉंटिटी लेनी है एक चथाई चमच आप इस दूद में मिक्स कर दीजे इसको अच्छे से उबलने दीजे उबलने के बाद आप इसको चननी की मदद से चान कर एक क्लास में निका लीजे और सिप सिप करके पिए अगर आपको थोड़ा सा हनी आट करना है तो हनी के लिए आप दूद को थोड़ा ठंडा होने दे जब लुक वार्म हो जाए दूद तब आप हनी आट करें चाहिए या बिल्कुल सुभा करना चाहिए तो जरूर इसका सेवन करें और फिर देखें इसके चमातकारी फायदे और अपने बच्चों को भी आप दे सकते हैं बच्चों के लिए आपने बिल्कुल चुटकी भर दालचीनी का इस्तमाल करना है, बहुत थोड़ी सी आपने अधरक लेनी है हर कॉंटिटी को बहुत कम कर देना है सौफ आपने वन फोर स्पून लेना है तो इससे आप देखेंगे कि आपके बच्चों को भूग खुलकर लगेगी वो अच्छे से खाएंगे, उनका डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाएगा मतलब जो आपको खाने के टेंशन रहती है जो उनकी बॉड़ी, फिजीकली ग्रोथ की टेंशन रहती है वो हो नहीं एटलीस बंद हो जाएगी क्योंकि उनका फिजीक भी अच्छे से ग्रोथ करेगा और उनकी बॉड़ी भी अच्छी दिखेगी और उनका भूग भी खुलकर लगेगी बच्चों को तो आप अपने घर में अपने बड़ों को पिलाएं खुद इस चीज को लें वीडियो को प्लीज अपने फामिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलें शोशल मीडिया एकाउंट पर शेयर करें ऐसी कुछ भैतरी इन देखने के लिए मेरे साथ बने रहें मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में बाई कर देख और झाली लव यू ओल